Redmi mobile को full reset kaise kare? हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी रेडमी का फ़ोन है, रेडमी का किसी भी मॉडल का फ़ोन है, जैसे कि रेडमी सिक्स है, रेडमी नाइन है, रेडमी टेन है, किसी भी प्रकार का रेडमी का मॉडल है, तो आप अपने उस मोबाइल को जो है फैक्ट्री reset करना चाहते हैं, फुल reset मारना चाहते हैं, जिससे आपका जो भी फाइल फोल्डर है, जो भी सामान आपने रखा हुआ है, फ़ोटो वीडियो सब के सब डिलीट हो जाए और एक नया फ़ोन बन जाए। ठीक है, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Redmi mobile को full reset मारना काफ़ी आसान है। अगर आपके पास किसी भी कंपनी का रेडमी का फ़ोन है तो या फिर आप किसी भी मॉडल का इस्तेमाल करते हैं तो उसे आप reset कर सकते हैं। सबसे पहले ध्यान से वीडियो को देखना है। reset करने से पहले मैं आपको कुछ बात बताता चलूँ। अगर आपका इसमें कोई पर्सनल नंबर है तो वो निकाल लीजिए, क्योंकि सारा चीज़ डिलीट हो जाएगा। ये बात आपको याद रखना है। जैसे कि फ़ोटो हो गया, वीडियो हो गया, या फिर किसी भी प्रकार का एप्लीकेशन में जो भी चीज़ आपका डेटा है सब के सब दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए, ताकि डिलीट करने के बाद आपका जो पूरा का पूरा फ़ोन है वो पूरा ही डिलीट हो जाएगा। जो भी आपने इसमें एक्स्ट्रा ऐप इंस्टॉल किया है वो सब के सब अनइंस्टॉल हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल के सेटिंग में आना है। ठीक है, सेटिंग में आने के बाद आपको अब थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारा ऑप्शंस आ जाता है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। ठीक है, यहाँ पे जो है आपको एक फैक्ट्री reset का ऑप्शन दिखेगा। अगर ये ऑप्शन यहाँ पे ना मिले तो आप यहाँ पे सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे सर्च लिस्ट में भी ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है, फिर आपको फैक्ट्री reset पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जो है डिलीट करने से पहले जो है यहाँ पर कुछ आइटम्स दिया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं अकाउंट आपका डिलीट हो जाएगा, कॉन्टैक्ट में जो नंबर होगा वो भी डिलीट हो जाएगा, फिर फ़ोटो एंड वीडियो जो भी आपने इसमें रखा हुआ है वो सब के सब डिलीट हो जाएगा, ऐप्स भी डिलीट हो जाएगा अगर आपने एक्स्ट्रा कोई ऐप इंस्टॉल किया है या फिर आपने जो है बैकअप लिया है वो सब के सब डिलीट हो जाएगा, फिर एसडी कार्ड का भी डेटा डिलीट हो जाएगा। तो आपको इस चीज़ को याद रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको इरेज ऑल डाटा का नीचे में एक बटन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे लॉक पूछा जाएगा, तो आपका जो भी फ़ोन का लॉक है वो यहाँ पे एंटर कर दीजिए। अब जैसे ही लॉक को फ़ोन को एंटर करते हैं ना, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आता है। ठीक है, अब यहीं से आपका सारा का सारा फ़ोन डिलीट हो जाएगा। ठीक है, अगर यहाँ पे बैकअप पे क्लिक कीजिएगा तो आपका बैकअप हो जाएगा। अगर आप फैक्ट्री reset करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे फैक्ट्री reset का बटन दिया जाता है। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका जो फ़ोन है वो पूरा का पूरा यहाँ पे reset हो जाएगा और reset हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप अपने रेडमी फ़ोन को फुल reset मार सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।